हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे मिल्क पाउडर से आप कैसे barfi तैयार कर सकते हैं। ये बहुत टेस्ट लगेगा खाने में और बहुत कम समय में आप इसको तैयार कर सकते हैं। आगे होली आ रहा है, आप एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। ये आपको बहुत पसंद आएगा और बहुत कम समय लगेगा। चलिए अभी हम बनाना स्टार्ट करेंगे। जिस टिन में हम barfi जमाएंगे इसकी तैयारी करेंगे। अभी हम टिन में थोड़ा सा घी लगा लेंगे और इसके ऊपर एक बटर पेपर लगाएंगे और इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगा लेंगे। अगर आपके पास ऐसे टिन नहीं है, चाहे तो आप किसी प्लेट में भी barfi जमा सकते हैं। इसको पहले से तैयार करके रख लीजिए। अभी हम इसके ऊपर थोड़े से कटे हुए पिस्ता डाल देंगे और काजू और बादाम भी डाल देंगे। आप अपने पसंद के हिसाब से कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। अभी हम इसको एक साइड में रख लेंगे। चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस को। यहाँ हम दो कप मिल्क पाउडर लिए हैं। ये होल मिल्क पाउडर है। इसको इसी कप में मेजर करके हम दो कप लिए हैं। ग्राम में ये ढाई सौ ग्राम है। ये होल मिल्क पाउडर पतंजलि का है। चाहे तो आप किसी भी ब्रांड का यूज कर सकते हैं, मगर जब आप यूज करेंगे होल मिल्क पाउडर अगर यूज करेंगे barfi खाने में बहुत टेस्ट लगेगा। नहीं तो जो स्किम्ड मिल्क पाउडर आता है इसको भी यूज कर सकते हैं, मगर डायरी वाइटनर अगर यूज करेंगे barfi अच्छे से नहीं जमेगा और इसका टेस्ट भी खाने में अच्छा नहीं लगेगा। अभी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा घी डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ हम हाफ कप घी लिए हैं, देसी घी। इसको डालेंगे और इसको मिक्स करेंगे। कप में ये हाफ कप है। पाँच छः बड़े चम्मच हम इसको यूज़ करेंगे। इसको थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और मिल्क पाउडर में मिक्स करेंगे। अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। चलेंगे नेक्स्ट प्रोसेस को। यहाँ हम कढ़ाई में ले लिए हैं थ्री फोर्थ कप चीनी और इसमें डाल देंगे थ्री फोर्थ कप पानी, यानी एक कप से थोड़ा सा कम। अभी हम गैस का फ्लेम को ऑन करेंगे और इसमें से चाशनी तैयार करेंगे। चीनी को पानी में अच्छे से मिक्स होने के बाद बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे। अभी बॉईल होना स्टार्ट हो गया है। अभी थोड़ी देर और पकाएंगे, जिसे थोड़ा सा चिपचिपा वाला चाशनी आपको बनाना होगा। इलायची पाउडर इसमें डाल देंगे फ्लेवर के लिए। चाहे तो आप कोई भी flavour, Kewda essence, rose essence use कर सकते हैं। अभी हम इसको चेक करेंगे। देखिए अभी तार क्रिएट नहीं हो रहा है। अभी हम इसको थोड़ी देर और पकाएंगे।
देखिए अभी पूरा एक तार क्रिएट नहीं हो रहा है, हाफ तार क्रिएट हो रहा है। ऐसे छोटा हाफ तार ऐसे क्रिएट होगा तब आपको पता चल जाएगा चाशनी अच्छे से हो गया है। अभी हम गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे। याद रखिए चाशनी होने के बाद गैस का फ्लेम को तुरंत बंद कर देंगे और इसमें थोड़ा-थोड़ा करके मिल्क पाउडर ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिलाएंगे। मिल्क पाउडर को जब आप इसमें मिलाएंगे चाशनी में तो गैस का फ्लेम को बंद रखिए और मिलाने के बाद गैस का फ्लेम को ऑन कर देंगे। अभी हम गैस का फ्लेम को ऑन कर देंगे और गैस का फ्लेम को लो रखेंगे। इसको लो फ्लेम में आपको पकाना होगा। अगर हाई फ्लेम में आप इसको पकाएंगे ये तुरंत जल जाएगा। जब ये धीरे-धीरे कढ़ाई छोड़ने लगेगा तब आपको पता चल जाएगा ये अच्छे से हो गया है। अभी देखिए ये धीरे-धीरे कढ़ाई छोड़ने लगा है। अभी हम थोड़ा सा पर्सन लेके इसको चेक करेंगे। अगर ये गोला बन जाएगा हाथ में तो आपको पता चल जाएगा ये अच्छे से हो गया है। अभी हम थोड़ा सा पर्सन लेंगे और इसको चेक करेंगे। देखिए कितने अच्छे से ये गोला बन गया है। अभी ये हो गया है। अभी हम गैस का फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको टिन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जब ये गर्म रहता है तब तुरंत आप इसको टिन में ट्रांसफ़र कर लीजिए। अभी इसको ट्रांसफ़र कर लेंगे और ऊपर से चिकना कर लेंगे। अच्छे से इसको स्पैचुला के मदद से चिकना कर लीजिए, नहीं तो स्पून में भी कर सकते हैं। और इसको रख लेंगे तीन से चार घंटे के लिए और इसके बाद हम आपको इसको काट के दिखाएंगे। अभी तीन से चार घंटा हो गया है। अभी हम इसको निकाल के आपको दिखाएंगे। थोड़ा सा टैप कर लीजिए। देखिए कितने अच्छे से barfi जम गया है और इसको अभी हम काट के दिखाएंगे आपको कितने अच्छे से barfi हो गया है। आप एक बार होली में इसको ट्राई कीजिए। थोड़ी देर रखने के बाद ये और अच्छे से जम गया है। अभी हम इसको एक तोड़ के आपको दिखाएंगे। देखिए, देखिए कितने अच्छे से barfi कितने कम समय में आप घर में तैयार कर सकते हैं।